Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with P N Lodha. तो साथियों आज हम साइकोलॉजी का पेपर नंबर सात हल करेंगे। पूरे ही तीस प्रश्न देखने को मिलेंगे आपको। शानदार क्वेश्चन है, नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, बहुत सारी नई जानकारी हम यहाँ पर हल करने वाले हैं। तो साथियों शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोनों लेवल के लिए है, लेवल एक के लिए भी, लेवल दो के लिए भी। पहला क्वेश्चन देखेंगे, आपके प्रश्न संख्या एक है, इनमें से कौन सा कथन आर टी दो हज़ार नौ के बारे में सत्य नहीं है? यह विकलांग बालकों के लिए चौदह वर्ष तक लागू है। अध्यापक प्रत्येक सप्ताह में पैंतालीस घंटे शिक्षण कार्य करेगा, जिसमें तैयारी के घंटे भी शामिल होंगे। यह एक अप्रैल दो हज़ार दस को लागू हुआ और एस एम सी में वर्तमान में सोलह सदस्य है। तो देख लीजिए विकल्पों को और सही विकल्प का चुनाव करो। आर टी दो हज़ार नौ के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो राइट आंसर इसका जो आता है मित्रों प्रश्न संख्या एक में, वो रहेगा आपके यह विकलांग बालकों के लिए चौदह वर्ष तक लागू है। ये कथन क्या है? असत्य है। क्यों है? क्योंकि सामान्य बालकों के लिए ये लागू है छः से चौदह वर्ष तक, लेकिन जो विकलांग बालक है उनको चार वर्ष के अतिरिक्त छूट दी गई है, इसलिए चौदह वर्ष तक नहीं बल्कि विकलांग के लिए अट्ठारह वर्ष तक ये लागू है। तो चलिए, तो देखो यहाँ पर प्रथम विकल्प सही है, जो दूसरा विकल्प है बिल्कुल यहाँ सत्य कथन है, तीसरा भी सत्य है और एस एम सी में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? सोलह। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपके प्रश्न संख्या दो, कक्षा कक्ष शिक्षण में अधिगम की दृष्टि से शिक्षक को बालकों के विकास में किन पक्षों को ध्यान में रखना चाहिए? यहाँ पर कुछ विकल्प है, शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक, सामाजिक। सभी के सामने ए बी सी डी इस प्रकार से संकेत दिए गए हैं। तो पहला विकल्प है आपके ए बी और सी सही है, बी सी और डी सही है, ए सी डी सही है और ए बी सही है। तो देख लीजिए अच्छे से क्वेश्चन को, थोड़ा इसमें टाइम ले सकते हो आप क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा देखने के लायक है। तो साथियों प्रश्न संख्या दो में राइट आंसर बता दीजिए। तो देखो सही आंसर रहेगा आपके, जब हम कक्षा कक्ष शिक्षण में, कक्षा कक्ष की बात की जा रही है, बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो उनका मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, सामाजिक विकास, अर्थात बी सी और डी इन पक्षों को ध्यान में रखकर उनको शिक्षण करवाएंगे। दूसरा विकल्प सही है, शारीरिक इसमें नहीं आएगा क्योंकि शारीरिक तो हम बाहर देखेंगे जब बच्चे खेलेंगे कूदेंगे तब। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या तीन पर। यहाँ कौन सा विकल्प है? बी सी डी, मतलब सेकंड विकल्प सही है प्रश्न संख्या दो में। तो चलिए प्रश्न संख्या तीन पे आते हैं। आपके तीसरा क्वेश्चन, अभिवृद्धि वृद्धि का एक यहाँ पर रिक्त स्थान पक्ष है, संरचनात्मक, कार्यात्मक, एक व दो और इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या तीन में सही आंसर बताइए, रिक्त स्थान की जगह कौन सा विकल्प उचित रहेगा, इसकी जब हम पूर्ति करेंगे। तो साथियों प्रश्न संख्या तीन में सही विकल्प का चुनाव करो। देख लिया होगा सभी ने कौन सा है विकल्प, एक दो तीन चार। तो साथियों राइट आंसर है विकल्प नंबर, देखो अभिवृद्धि व्यक्ति के संरचनात्मक पक्ष को दर्शाती है। किस पक्ष को? संरचनात्मक, मतलब जो उसका परिमाणात्मक हम कह सकते हैं, जो उसका वजन है, उसकी लंबाई वगैरह है इत्यादि। कार्यात्मक पक्ष को विकास दर्शाता है। कौन दर्शाता है? विकास। तो यहाँ पर आपका जो प्रथम विकल्प है तीसरे क्वेश्चन में वो ही आपका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार पे आते हैं। चौथा क्वेश्चन, मूल्यांकन के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? यह द्विध्रुवीय प्रक्रिया है, व्यापक उद्देश्य व्यापक व उद्देश्य केंद्रित प्रक्रिया है, मूल्यांकन का क्षेत्र विस्तृत है, मूल्यांकन का अर्थ निर्णय लेने से लिया जाता है। तो प्रश्न संख्या चार में कौन सा विकल्प सही रहेगा? मूल्यांकन के संबंध में सत्य कथन सॉरी असत्य कथन आपको यहाँ पर देखना है। पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। सोच लीजिए आंसर को। तो सोच लिया होगा, राइट आंसर देख लेते हैं इसका कौन सा है साथियों। विकल्प नंबर एक सही है, क्योंकि मूल्यांकन द्विध्रुवीय नहीं बल्कि त्रिध्रुवीय प्रक्रिया माना जाता है। विकल्प नंबर आपका एक सही है। इसके व्यापक और उद्देश्य केंद्रित प्रक्रिया इसको मानेंगे, क्षेत्र भी इसका विस्तृत होता है और इसका जो अर्थ है मूल्यांकन का वो होता है निर्णय लेना। तो विकल्प नंबर आपका एक ऐसा कथन है जो कि असत्य है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर पांच पे आते हैं। यहाँ प्रथम विकल्प सही है। तो पांचवा प्रश्न, करके सीखना ही अर्थपूर्ण अधिगम है, यह कथन किसके द्वारा दिया गया है? जॉन ड्यूवी के द्वारा, ब्रूनर के द्वारा, जेबी वाटसन के द्वारा और ई एल थॉर्नडाइक के द्वारा। तो बताइए इनमें से ये जो उपरोक्त परिभाषा दी गई है ये किसके द्वारा दी गई है ये परिभाषा? पहला विकल्प, दूसरा विकल्प, तीसरा विकल्प या चौथा विकल्प। देख लीजिए। तो देखो यहाँ पर एक शब्द आ रहा है करके सीखना। करके सीखने के बारे में किसने बताया था? जॉन ड्यूवी ने, और ये परिभाषा भी जॉन ड्यूवी की ही है। अर्थपूर्ण अधिगम कहा गया है करके सीखना जॉन ड्यूवी के द्वारा। विकल्प नंबर आपका एक सही है साथियों प्रश्न संख्या पांच में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या छह की ओर। तो चलिए आपके प्रश्न संख्या छह देखेंगे, आपके छठा क्वेश्चन, अनुवांशिकता को यहाँ रिक्त स्थान है, सामाजिक संरचना माना जाता है, गौण, गत्यात्मक, स्थिर और प्राथमिक। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार कर लीजिए प्रश्न को, स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हो। तो देखो जो अनुवांशिकता है, सामाजिक संरचना में अनुवांशिकता की भूमिका स्थिर मानी जाती है। कैसी मानी जाती है साथियों? स्थिर, क्योंकि सामाजिकता तो जन्म के बाद में वंशानुगत से इतना ज़्यादा नहीं, वातावरण से प्रभावित होती है साथियों सामाजिकता। इसलिए आपका जो थर्ड विकल्प है ये ये बिल्कुल सही आंसर है। अनुवांशिकता को स्थिर सामाजिक संरचना माना जाता है। अब हो सकता है आपके दिमाग में गौण आ रहा हो, लेकिन साथियों गौण वाला जो विकल्प है उसके मुकाबले राइट आंसर कौन सा है, स्थिर। तो प्रश्न संख्या सात की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या छः में आपके जो थर्ड विकल्प है ये बिल्कुल सही आंसर है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात पे आते हैं। अच्छी तरह से याद रखिएगा इस प्रश्न को, ठीक है, एग्जाम में आ जाता है तो गलत नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात है आपके, पिछड़े बालकों को सिखाने की सर्वश्रेष्ठ विधि है दल शिक्षण, क्रियात्मक विधि, प्रदर्शन विधि, व्याख्यान विधि। तो जो पिछड़े बालक है उनको सिखाने की सर्वश्रेष्ठ विधि आपसे पूछी जा रही है, कौन सी विधि सर्वश्रेष्ठ रहेगी साथियों। यहाँ पर जो सातवां क्वेश्चन है, यहाँ व्याख्यान विधि तो बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि व्याख्यान तो पिछड़े क्या सामान्य बालकों के लिए भी गलत माना जाता है। प्रदर्शन विधि हो सकती है, क्रियात्मक, दल शिक्षण, तीनों में से जो बेस्ट विकल्प है वो रहेगा क्रियात्मक विधि। क्रियात्मक विधि में बालक करके सीखता है। कैसे सीखता है? करके किसी भी चीज़ को सीखता है। तो जो पिछड़े बालक है अगर करके सीखेंगे तो उस चीज़ को याद रख पाएंगे वो। इसलिए आपका जो सेकंड विकल्प है प्रश्न संख्या सात में, यहाँ पर सही आंसर है करके सीखने से ज्ञानार्जन स्थायी होता है, अधिक होता है, जल्दी होता है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ की ओर बढ़ेंगे। आपके प्रश्न संख्या आठ, तो आठवां क्वेश्चन है साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम का नियम थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित नहीं किया गया है? आंशिक क्रिया का नियम, अनुक्रिया का नियम, तत्परता का नियम और अभ्यास का नियम। तो ये जो चार नियम बताए गए हैं आपको वो नियम बताना है जो कि थॉर्नडाइक के द्वारा नहीं दिया गया है। जो मुख्य नियम है या गौण नियम है उनमें भी सम्मिलित नहीं है, क्योंकि यह यूं नहीं पूछ रहा है कि मुख्य नियमों में क्या नहीं है या गौण नियमों में क्या नहीं है, सिर्फ यही पूछ रहे हैं कि कौन सा नियम नहीं दिया गया है। तो साथियों जो थॉर्नडाइक के नियमों की बात हम करें तो राइट आंसर है अनुक्रिया का नियम थॉर्नडाइक के द्वारा नहीं दिया गया था, बल्कि इनका जो अनुक्रिया वाला नाम है वो है बहु अनुक्रिया का नियम। क्या है? बहु अनुक्रिया का नियम तो दिया था, लेकिन सिर्फ यहाँ तो अनुक्रिया ही आ रहा है, इसलिए ये जो विकल्प है ये आपका आंसर हो जाता है, क्योंकि ये थॉर्नडाइक ने प्रतिपादित नहीं किया था। बाकी तत्परता या तैयारी का नियम दिया था, अभ्यास का नियम दिया था और आंशिक क्रिया का नियम भी दिया था। तो आपके जो सेकंड विकल्प है प्रश्न संख्या आठ में वो आपका सही आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या नौ पर। नौवां क्वेश्चन है साथियों आपके, जब छोटे बच्चे के पैर के तलवे को छुआ जाता है तो बालक अपने हाथ पैर की अंगुलियों को मोड़ना शुरू कर देता है, तो उसे कहा जाता है रूटिंग, बेबिंस्की, मोरो और उपरोक्त सभी। क्या कहा जाएगा? एन सी ई आर टी की बुक्स से बनाया हुआ क्वेश्चन है ये। रूटिंग, बेबिंस्की, मोरो, ये चीज़ें साथ ही, और एक और आता है पकड़ना। तो राइट आंसर जो है आपके वो रहेगा बेबिंस्की। बेबिंस्की में क्या होता है, हम बालक के पैर का जो तलवा है उसको अगर छूते हैं तो बालक हाथ पैर की अंगुलियों को मोड़ना शुरू कर देता है, इसको ही बेबिंस्की कहते हैं। विकल्प आपका दो सही है साथियों नौवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट, अब हम आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या दस पर। तो चलिए दसवें क्वेश्चन को देखते हैं। निम्न में से किस तकनीक में चित्रों को दिखाकर कहानी लिखने को कहा जाता है? Rorschach ink blot test, thematic appreciation test, child appreciation test, situational test. तो साथियों इनमें से ए, मैं आपको यहाँ पर हिंदी नाम भी बता सकता हूँ, बट इंग्लिश में लिखा है तो फिर हिंदी नाम बताने की ज़रूरत नहीं है। तो बताइए इनमें से उस तकनीक का नाम जिसमें चित्रों को दिखाकर कहानी लेखन करने का कार्य दिया जाता है। मित्रों राइट आंसर है इसका थिएमेटिक एप्रिसिएशन टेस्ट, जिसको शॉर्ट में हम टी ए टी के नाम से भी जानते हैं। इसमें कुल इकतीस कार्ड होते हैं, तीस कार्ड यहाँ पर चित्रित होते हैं साथियों। तो यहाँ जो सेकंड विकल्प है दसवें क्वेश्चन में वही आपका सही आंसर है। इसमें बच्चों को चित्र दिखाए जाते हैं, मतलब कार्ड दिखाते हैं जिन पर चित्र बने होते हैं, चित्रों को देख करके बालक कहानी लिखता है साथियों। तो सेकंड विकल्प प्रश्न संख्या दस में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह पे आएंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन, आउट ऑफ बॉक्स चिंतन का संबंध है बुद्धि से है, समस्या समाधान से है, सही उत्तर से है या सृजनात्मकता से है। तो यहाँ पर आउट ऑफ बॉक्स चिंतन के संबंध में आपके प्रश्न है, किसका संबंध है इससे। तो साथियों प्रश्न संख्या ग्यारह में सही विकल्प है आपके चौथा, सृजनात्मकता का संबंध आउट ऑफ बॉक्स चिंतन से माना जाता है, मतलब अलग हटकर के चिंतन करना। तो अलग हटकर के सभी से चिंतन करते हैं, जो मौलिक चिंतन होता है, नया होता है, उसको ही हम सृजनात्मकता के नाम से जानते हैं। तो चौथा विकल्प सही है प्रश्न संख्या ग्यारह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह पे आते हैं। तो चलिए बारहवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये देखिएगा, मनोसामाजिक विकास के अनुसार यदि किशोर अपनी पहचान और भूमिका का एकीकरण नहीं कर पाता है तो उसे किसका सामना करना पड़ता है? मूल पहचान का, पहचान भ्रांति का, समर्पण का और सामाजिक विलंबन का।
प्रश्न संख्या बारह में राइट आंसर देना है। जो इरिक इरिक्सन के द्वारा मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत दिया गया था, उसमें देखो एक किशोर के बारे में कहा जा रहा है कि वो जो पहचान है उसकी और उसकी जो भूमिका है उसका एकीकरण नहीं कर पाता है। तो मित्रों इसका जो राइट आंसर है वो किसका सामना करता है? पहचान भ्रांति का। पहचान बनाम पहचान भ्रांति, ये इसका राइट आंसर देखो सेकंड विकल्प है प्रश्न संख्या बारह में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या तेरह की ओर। तेरहवां क्वेश्चन को देखेंगे। व्यक्तित्व के भिन्न तीन प्रकार जैसे गोलाकृतिक, आयताकृतिक, लंबाकृतिक किसके द्वारा बताए गए हैं? कार्ल युंग के द्वारा, शेल्डन के द्वारा, फ्रीडमैन के द्वारा और रोजनमैन के द्वारा। तो बताइए ये जो तीन प्रकार है व्यक्तित्व के, ये किसने बताए हैं? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो साथियों देखो ये तीन प्रकार शेल्डन ने वर्गीकृत किए हैं। किसने? शेल्डन ने। शारीरिक संरचना के आधार पर इनका व्यक्तित्व का वर्गीकरण है, जिसको आप मीजोमार्फिक, एक्टोमार्फिक इन नामों से भी जानते हैं। गोलाकृतिक, आयताकृतिक, लंबाकृतिक। गोलाकृतिक गोल गोल मटोल होते हैं, छोटे होते हैं। आयताकृतिक खिलाड़ी जैसे होते हैं, लंबाकृतिक दुबले पतले होते हैं। साथियों सेकंड विकल्प सही है। कार्ल युंग ने तो क्या अंतर्मुखी बहिर्मुखी वो चीजें बताई थी। रोजनमैन और फ्रीडमैन ने टाइप ए और टाइप बी प्रकार का व्यक्तित्व बताया था। ठीक है, सेकंड विकल्प प्रश्न संख्या तेरह में बिल्कुल सही है। तो चलिए अब हम प्रश्न संख्या चौदह पे आते हैं। आपके प्रश्न नंबर चौदह, बालक के मंदबुद्धि होने से संबंधित सत्य कथन है। यह वातावरण के प्रभाव से उत्पन्न होती है, यह आनुवांशिकी से प्रभावित होती है, इसमें आनुवांशिकी की अपेक्षा वातावरण का अधिक प्रभाव पड़ता है और इनमें से सभी। तो मंदबुद्धिता से संबंधित ये जो कथन कहे गए हैं इनमें से सत्य कथन का चुनाव करना है। पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है या चौथा सही है। देख लीजिए अच्छे से विकल्पों को और अपना जो आंसर है उसको बताइए। तो साथियों प्रश्न संख्या चौदह में देख लिया होगा आप सभी ने, राइट आंसर क्या है इसमें? यह आनुवांशिकी से प्रभावित होती है, ये इसका बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि मंद बुद्धि जो मंद बुद्धिता है वो वंशानुगत होती है, मतलब बालक जन्म से ही मंद बुद्धि होता है। ऐसा नहीं है कि भाई वातावरण से मंद बुद्धि हो गया बालक या फिर आनुवांशिकी की अपेक्षा वातावरण का अधिक प्रभाव, नहीं, सबसे ज़्यादा प्रभाव मंद बुद्धिता पर किसका पड़ता है? आनुवांशिकता का। आपके सेकंड विकल्प प्रश्न संख्या चौदह में सही है साथियों। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या पंद्रह पर। तो चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह, किस अवस्था में बालक चूसना, काटना एवं निगलना जैसी क्रियाएं प्रारंभ कर देता है? मुख्य प्रधान अवस्था, लिंग प्रधान अवस्था, अव्यक्तावस्था और गुदा प्रधान अवस्था। तो साथियों ये जो विकल्प दिए गए हैं मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत सिगमंड फ्रायड ने दिया था, जिसमें इन्होंने ये जो अवस्थाएं बताई हैं, मुख्य अवस्था, लिंग प्रधान अव्यक्ता, गुदा प्रधान अवस्था। साथियों इन अवस्थाओं में मुख्य प्रधान अवस्था की ये विशेषता है जिसमें बालक को चूसने में, काटने में, निगलने में आनंद की प्राप्ति होती है। तो प्रथम विकल्प आपके प्रश्न संख्या पंद्रह में सही है। अब हम आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या सोलह पर। तो चलिए सोलहवें क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपके प्रश्न संख्या सोलह, क्रियात्मक अनुसंधान किस मनोविज्ञान की उपज है? मानव मनोविज्ञान की, असामान्य मनोविज्ञान की, सामाजिक मनोविज्ञान की और उपयुक्त सभी। तो साथियों क्रियात्मक अनुसंधान जिसके जनक है स्टीफेन एम कोरे। कौन है? स्टीफेन एम कोरे क्रियात्मक अनुसंधान के जनक माने जाते हैं। विद्यालय स्तर पर क्रियात्मक अनुसंधान किया जाता है विद्यालय स्तर की समस्याओं को हल करने के लिए। तो देखो इसकी उपज सामाजिक मनोविज्ञान से हुई है ऐसा माना जाता है। किससे? सामाजिक मनोविज्ञान से। थर्ड विकल्प आपके सोलहवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या सत्रह पर। तो चलिए सत्रहवें क्वेश्चन को देखेंगे। आपके प्रश्न संख्या सत्रह है, असुमेलित है, यह आवश्यक नहीं कि प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ति सृजनात्मक हो, टर्मन ने कहा। अनुवांशिकता स्थिर सामाजिक संरचना हो न होकर गौण संरचना है। सड़क ने मुझे चोट पहुंचाई दो से सात वर्ष। क्षुधातिशयता का संबंध अधिक मात्रा में भोजन करने से है। तो यहाँ पर जो आपको लगता है कि यार ये असुमेलित है, उसका चुनाव आपको प्रश्न संख्या सत्रह में करना है। बताइएगा कौन सा विकल्प सही है प्रश्न संख्या सत्रह में। तो मित्रों राइट आंसर है आपके विकल्प नंबर दो। इस क्वेश्चन का आंसर तो आपको इसी टेस्ट में मिल चुका था। इसके पहले जो प्रश्न आया था उसमें मैंने बताया था कि भाई जो अनुवांशिकता है वो स्थिर सामाजिक संरचना होती है। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, स्थिर न होकर गौण है। तो साथियों गौण नहीं स्थिर है। डबल रिपीट हुआ, डबल रिपीट क्या जान करके डाला है मैंने फिर इस प्रश्न को। बाकी जो क्षुधातिशयता है वो अधिक मात्रा में भोजन करना है। सड़क ने मुझे चोट पहुंचाई, दो से सात वर्ष में बालक ऐसा सोचता है। यह आवश्यक नहीं कि प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ति सृजनात्मक हो, ये कथन टर्मन के द्वारा कहा गया है। ये सभी तो सही है, सुमेलित है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या अट्ठारह पर। यहाँ सेकंड विकल्प सही है साथियों। तो आपके प्रश्न संख्या अट्ठारह, वे संवेदनाएं जो प्रत्यक्षीकरण भावनाएं जिसके प्रति वर्तमान में हम जागरूक है, कौन सा मानसिक स्तर कहलाता है? चेतन स्तर, अर्धचेतन स्तर, अचेतन स्तर और इनमें से सभी। तो अठारहवें क्वेश्चन में आपके मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, सिगमंड फ्रायड के द्वारा जो सिद्धांत दिया गया है। साथियों अठारहवें क्वेश्चन में सही आंसर का चुनाव करो, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, कौन सा विकल्प आपका इसमें सही आंसर है? तो देखो जिन संवेदनाओं के द्वारा हम प्रत्यक्षीकरण करते हैं, हमारी जो भावनाएं हैं जिसके प्रति वर्तमान में हम जागरूक है साथियों, ये चेतन स्तर कहलाता है। कौन सा स्तर कहलाता है ये व्यक्ति का? चेतन स्तर। चेतन मतलब जिसमें हम सब कुछ जानते हैं, जो हमें याद है वर्तमान में। वर्तमान की बात की जा रही है। प्रथम विकल्प अठारहवें प्रश्न में सही रहेगा। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या उन्नीस पर। आपके उन्नीसवां क्वेश्चन, वह स्थिति जिसमें व्यक्ति समान लक्ष्य द्वारा विकर्षित एवं आकर्षित होता है एवं दुविधा की अनुभूति का प्रदर्शन करता है कहलाती है। उपागम उपागम द्वंद्व, उपागम परिहार द्वंद्व, परिहार परिहार द्वंद्व और इनमें से कोई नहीं। तो उन्नीसवें प्रश्न में सही आंसर का चुनाव करो, कौन सा विकल्प आपका प्रश्न संख्या उन्नीस में सही है साथियों। देखिएगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही आंसर सेकंड विकल्प बिल्कुल सही है, उपागम परिहार द्वंद्व इसको कहेंगे, क्योंकि व्यक्ति एक तरफ तो क्या होता है विकर्षित, मतलब दूर जाने का प्रयास कर रहा है, और दूसरी तरफ क्या हो रहा है आकर्षित। तो साथियों आकर्षित और विकर्षित मतलब दूर जाना पास आना, यहाँ पर एक को चाह रहा है एक को नहीं चाह रहा है। तो साथियों उपागम परिहार द्वंद्व, इस प्रकार के द्वंद्व को हम कहेंगे। सेकंड विकल्प आपके बिल्कुल सही है प्रश्न संख्या उन्नीस में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या बीस पे आते हैं। तो चलिए बीसवें क्वेश्चन को देखेंगे। आपके प्रश्न संख्या बीस ये देखिएगा, ग्यारह या बारह वर्ष की आयु के अनुसार आयु में बालक की नसों में ज्वार उठना शुरू हो जाता है। यह कथन किशोर अवस्था के लिए कौन सी कमेटी ने कहा था? Ramamurthy committee, Hedo committee, Kothari committee, Yashpal committee. तो साथियों किशोर अवस्था के संबंध में उपरोक्त जो कथन कहा गया है या जो उपरोक्त परिभाषा दी गई है ये हेडो कमेटी के द्वारा दी गई है। क्या कहा था इसने कि लगभग जब बालक ग्यारह बारह वर्ष की आयु में आता है तो उसकी नसों में ज्वार उठना शुरू हो जाता है। थर्ड यहाँ सेकंड विकल्प सही है प्रश्न संख्या बीस में। तो चलिए आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या इक्कीस पर। तो साथियों प्रश्न नंबर इक्कीस को देखते हैं। आपके प्रश्न संख्या इक्कीस, निम्न में से किसमें ऐच्छिक व्यवहार उसके परिणामों से शक्तिशाली एवं कमजोर होता है? प्राचीन अनुबंधन, सूज अधिगम, स्वतः अधिगम और क्रिया प्रसूत अनुबंधन। तो यहाँ पर ये जो चार सिद्धांत दिए गए हैं इसमें से बताइए कि जो ऐच्छिक व्यवहार है वो उसके परिणामों से शक्तिशाली भी हो जाता है और उसके परिणामों से कमजोर भी हो जाता है, मतलब ये चीज़ें परिणामों पर डिपेंड करती है। तो साथियों ऐसा हमें क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सिद्धांत में जो कि स्किनर के द्वारा दिया गया है उस सिद्धांत में ये चीज़ें बताई गई है। मान लीजिए कि व्यक्ति क्रिया तो करता है, यदि उसका परिणाम उसकी आवश्यकता को पूरा करे तो फिर वो आगे भी क्रिया जारी रखेगा, और उसका जो परिणाम है वो उसकी आवश्यकता की पूर्ति ही नहीं कर पाता है तो फिर वो आगे उसके प्रति क्रिया नहीं करेगा। साथियों यहाँ पर चौथा विकल्प सही है प्रश्न संख्या इक्कीस में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर बाईस पर। तो चलिए बाईसवें क्वेश्चन को देखेंगे।
एडगर डेल के अनुभव शंकु के अनुसार इनमें से सर्वाधिक प्रभावी है चार्ट, मॉडल, व्याख्यान, टीवी और स्लाइड। तो वैसे तो पांच अलग अलग स्तर एडगर डेल ने अपने अनुभव शंकु में दिए हैं, लेकिन यहाँ पर आपको चार ही विकल्प मिले हैं। तो साथियों सबसे ज़्यादा प्रभावी कौन सा रहेगा, विकल्पों को देख करके उत्तर का चुनाव करना है। जो सबसे बेस्ट विकल्प है उसको चुनिए साथियों। तो यहाँ हम जो बाईसवें प्रश्न में विकल्पों को देख रहे हैं, इनमें सबसे बेस्ट विकल्प है आपके टेलीविज़न। साथियों चार्ट, मॉडल, व्याख्यान, टीवी, स्लाइड, इसमें मैं आपको बताता हूं कि सबसे कम प्रभावी तो व्याख्यान है, फिर इसके बाद में चार्ट और मॉडल का नंबर आता है, फिर इसके बाद में स्लाइड का नंबर आता है, फिर यहाँ पर टीवी है। तो यहाँ पर सबसे बाद में किसका नंबर आया, टीवी का, मतलब सबसे प्रभावी हम देख रहे थे, इसलिए आपका जो टेलीविज़न वाला है वो सही है। और अगर यहाँ पर एक और विकल्प होता प्रत्यक्ष अनुभव वाला, तो साथियों फिर हम कौन सा सही करते, फिर प्रत्यक्ष अनुभव वाला जो विकल्प है उसको हम सही करते। तो थर्ड विकल्प आपके बाईसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेईस पे आते हैं। तो चलिए देखते हैं आपके प्रश्न संख्या तेईस को, ये देखिएगा। निम्न में से कौन सा विकल्प उपलब्धि में व्यक्तिगत विभिन्नता का प्रतीक नहीं है? पूर्व अनुभवों में विभिन्नता, लिंग में विभिन्नता, रुचियों में विभिन्नता और पूर्व निर्देशन में विभिन्नता। तो इनमें से उस विकल्प का चुनाव करो जो कि उपलब्धि में व्यक्तिगत भिन्नता का प्रतीक आपको नजर नहीं आ रहा है। तो देखो हमारे जो अनुभव है वो भी हम उपलब्धि के अंतर्गत आते हैं, रुचियां है, पूर्व निर्देशन है, ये सभी व्यक्तिगत उपलब्धि के अंतर्गत आते हैं। लेकिन साथियों लिंग में विभिन्नता ये अपनी कोई उपलब्धि थोड़ी है, ये तो हमें मिलती है, ये हमारी कोई उपलब्धि थोड़ी है कि हम पुरुष है या स्त्रीलिंग है, इसे हम उपलब्धि नहीं कहेंगे। उपलब्धि में ये व्यक्तिगत विभिन्नता का प्रतीक नहीं माना जाएगा। आपके सेकंड विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर ट्वेंटी थ्री में। तो चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चौबीस पर। चौबीसवां क्वेश्चन साथियों, सास बहू को डांटती है तो बहू का मायके जाना किसका उदाहरण है? पलायन का, विस्थापन का, दमन का और आरोपण का। प्रश्न संख्या चौबीस में सही विकल्प चुनो। तो साथियों राइट आंसर है प्रश्न संख्या चौबीस में सास द्वारा बहू को डांटने पर बहू का मायके जाना पलायन का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? पलायन का। यहां से पलायन करना मतलब वहां से अलग हो जाना। साथियों विस्थापन में तो क्या करते हैं, ए, हम उस चीज को किसी दूसरे के ऊपर थोप देते हैं। जैसे मान लीजिए छोटे भाई के ऊपर यदि बड़ा भाई गुस्सा निकालता है तो वो कहलाता है विस्थापन या एंग्रीनेस। दमन में क्या होता है साथियों, जो हमारी इच्छाएं हैं उनको हम दबा देते हैं, मन में ही उनको हम मार लेते हैं, तो यह हम यूँ कहते हैं ना मन को मारना, वो है दमन। आरोपण में हम अपने दोषों को दूसरे के ऊपर आरोपित कर देते हैं कि भाई मेरा कसूर नहीं है, इसका कसूर है। इस प्रकार से ये समायोजन की युक्तियां चलती है। तो यहाँ आपका जो प्रथम विकल्प है चौबीसवें क्वेश्चन में वो सही है पूछे गए प्रश्न के अनुसार। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पच्चीस पे आते हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन, कौन सी अंतर्दृष्टि की विशेषता नहीं है? आकस्मिकता, नवीन परिस्थितियों में अनुक्रिया, अनुक्रिया का सहजता से होना और भविष्योन्मुखी सोच। तो बताइए इनमें से जो अंतर्दृष्टि है उसकी विशेषता कौन सी नहीं नहीं है? यहाँ पर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, कौन सा विकल्प आपका सही है साथियों प्रश्न संख्या पच्चीस में? तो देखो राइट आंसर है भविष्योन्मुखी सोच अंतर्दृष्टि की विशेषता नहीं मानी जाती है। आकस्मिकता मतलब अचानक, तो साथियों अचानक बिल्कुल इसकी मुख्य विशेषता है। नवीन परिस्थितियों में भी इसमें अनुक्रिया करते हैं अंतर्दृष्टि के माध्यम से। अनुक्रिया का सहजता से होना भी हो जाता है, लेकिन भविष्योन्मुखी सोच का इसमें कहीं से कहीं तक कोई उल्लेख नहीं है, इसलिए आपके चौथा विकल्प प्रश्न संख्या पच्चीस में सही है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर छब्बीस पर। छब्बीसवां क्वेश्चन, चिंतन की दृष्टि से किसी बच्चे में सबसे उत्तम चिंतन है? कल्पनात्मक चिंतन, प्रत्ययात्मक चिंतन, प्रत्यक्षात्मक चिंतन और तार्किक चिंतन। तो यहाँ पर जो ये चिंतन के चार प्रकार बताए हैं, इनमें सबसे उत्तम चिंतन का आपको चयन करना है। सबसे उत्तम चिंतन कौन से प्रकार का है साथियों? प्रश्न संख्या छब्बीस में दीजिए अपना सही आंसर। तो राइट आंसर है इसका तार्किक चिंतन। साथियों तार्किक चिंतन को सबसे उत्तम चिंतन माना जाता है, क्योंकि बालक इसमें तर्क करता हुआ समस्या का समाधान करता है। तो साथियों तर्क करना तो बहुत अच्छी बात है, सबसे बेस्ट होता है तर्क करना। हम उस चीज़ के प्रति तर्क वितर्क करते हैं कि भाई ये नहीं वैसे है वैसे है इत्यादि। तो साथियों यहाँ चौथा विकल्प सही है आपके प्रश्न संख्या छब्बीस में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सत्ताईस पर। लेकिन वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा, और वीडियो में अगर आपको कोई कमी दिखती है, किसी प्रश्न में कोई त्रुटि दिखती है, तो बिल्कुल उसका अपेक्षित सुधार किया जाएगा अगर आप सही हो तो। बिल्कुल मैं सारे कमेंट पढ़ता हूं साथियों, डाउट क्लियर करने के लिए मैं देख लेता हूं कि अगर हाँ भाई यार इस प्रश्न में त्रुटि हो गई है वीडियो बनाते बनाते, तो साथियों उसको बिल्कुल संशोधित भी कर दिया जाता है। तो यहाँ पर भी आप जरूर कमेंट करें, वीडियो कैसा लगा वो भी हमें जरूर बताएं। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर सत्ताईस पे आते हैं। आपके प्रश्न नंबर सत्ताईस, ये देखिए प्रश्न नंबर सत्ताईस को, ये रहा आपके सामने। सोच समझ, विभेदन क्षमता, समस्या समाधान योग्यता, प्रभावी संप्रेषण इत्यादि किस क्षमता के अंतर्गत आते हैं? संज्ञानात्मक क्षमता के अंतर्गत, सामाजिक क्षमता के अंतर्गत, सांवेगिक क्षमता के अंतर्गत और उद्यमी क्षमता के अंतर्गत। तो साथियों प्रश्न संख्या सत्ताईस में सही विकल्प का आपको चुनाव करना है और जो विकल्प सही है वो है आपके प्रथम। ये चीज़ें संज्ञानात्मक क्षमता के अंतर्गत आती है। संज्ञान मतलब ज्ञान से लिया जाता है, तो हम सोचते समझते हैं, बिल्कुल मानसिक रूप से ये जुड़ा हुआ है और ज्ञान से जुड़ा है। विभेदन मतलब किसी चीज़ों में अंतर करते हैं, समस्या का समाधान करते हैं, ये चीज़ें हमारी ज्ञानात्मक क्षमता के या संज्ञानात्मक क्षमता के अंतर्गत ली जाती है साथियों। विकल्प नंबर आपका एक सही है सत्ताईस में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर अट्ठाईस पे आएंगे। तो चलिए प्रश्न संख्या अट्ठाईस, किसके अनुसार सामाजिक अधिगम दूसरे व्यक्तियों के साथ संपर्क से आरंभ होता है? लिंडग्रेन के अनुसार, एडगर डेल के अनुसार, जे ए स्टीफेन के अनुसार और हरलोक के अनुसार। तो देखो सभी को पता है कि जो सामाजिक अधिगम है वो कैसे आरंभ होता है, संपर्क से। लेकिन ये बताने वाले कौन थे ये सभी को पता नहीं है, तो ये आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए। ये बताने वाले कि भाई सामाजिक अधिगम है वो दूसरे व्यक्तियों के साथ संपर्क में आने से होता है, लिंडग्रेन के द्वारा ये बताया गया था। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न संख्या अट्ठाईस में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर उनतीस को, जो कि आपका सेकंड लास्ट क्वेश्चन है आज का, उसको देखते हैं साथियों। उनतीसवां क्वेश्चन, योग्यता एक, यहाँ रिक्त स्थान और औसत दर्जे का ज्ञान एवं कौशल है। तो रिक्त स्थान की जगह कौन सा विकल्प होगा? अवलोकनीय, नष्टकारी, प्रयोगात्मक और लागू। बताइए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, कौन सा विकल्प आपका सही है? तो साथियों प्रश्न संख्या उनतीस में जो सही आंसर है वो रहेगा विकल्प नंबर एक, योग्यता एक अवलोकनीय, जिसका आप अवलोकन कर सको और औसत दर्जे का ज्ञान एवं कौशल होता है। विकल्प नंबर आपका एक सही है उनतीस में। अब आज का अंतिम और तीसवां क्वेश्चन, जितने क्वेश्चन सही होते हैं वो भी हमें कमेंट में जरूर बताएं साथियों। तो चलिए प्रश्न संख्या तीस को देखते हैं। आपके प्रश्न नंबर तीस, किशोरावस्था का प्रमुख लक्षण निम्न है: अतरंग मित्र समूह बनाना, काम शक्ति का उदय होना, समस्याओं का उदय होना और नेतृत्व की भावना उत्पन्न होना। ये ऐसा विकल्प है, एक बार पूरा विकल्प पूरा पूरी व्याख्या सुनकर के ही जाइएगा, क्योंकि आप अधूरी व्याख्या सुन के कमेंट कर देते हो। तो साथियों देखो, नेतृत्व की भावना ये तो बाल्यावस्था में ही आ जाती है, समस्याओं का हो सकता है, काम शक्ति वाला हो सकता है, अतरंग मित्र समूह बनाना, इनमें से कौन सा सही है? तो साथियों जो सबसे बेस्ट विकल्प है वो रहेगा आपके विकल्प नंबर तीन, समस्याओं का उदय होना किशोरावस्था का प्रमुख लक्षण माना जाता है, क्योंकि जब बालक किशोरावस्था में प्रवेश करता है तो उसके सामने अनेक प्रकार की समस्याएं सामने आती है, भले वो सामाजिक रूप से समस्याएं हो, भले वो मानसिक सोच उसकी बदल जाती है, माता पिता उसको खराब लगने लग जाते हैं, भले ही ए, उसकी जो शारीरिक समस्या है उनको गिन लीजिए, शारीरिक अंगों में विभिन्न प्रकार के परिवर्तन होते हैं, विभिन्न प्रकार के, जैसे आवाज़ भारी होना, बाकी आप सब जानते हो। तो साथियों विभिन्न प्रकार की अलग अलग समस्याएं किशोरावस्था में सामने आती है, इसलिए हम तीसरे विकल्प को हमारी फर्स्ट चॉइस रखेंगे और सेकंड चॉइस रखेंगे दूसरे विकल्प को। तो यहाँ विकल्प नंबर तीन सही है प्रश्न संख्या तीस में। तो ये आज का पेपर पूरा हुआ, कैसा लगा? इसके बाद में हिंदी का टेस्ट आ रहा है, उसको भी आप जरूर देखिएगा साथियों। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में। सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।